प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। और देखिए 10 मई को साय यूजीसी का एक नोटिस आया है, पब्लिक नोटिस आया है और एनटीए जो परीक्षा आयोजित करवाता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो परीक्षा आयोजित करवाता है यूजी के साथ, यूजीसी के साथ मिलकर, जो अब की बार जून में नेट का एग्जाम होगा उसके बारे में नोटिस आया है। तो सब्जेक्ट आपके सामने लिखा हुआ है कि extension of last date for submission of online application form for UGC NET June 2024, यानी 10 तारीख लास्ट डेट थी ऑनलाइन फॉर्म भरने की, लेकिन 5 डेज और बढ़ा दिए हैं। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है the National Testing Agency NTA is in receipt of various representation from the candidates to extend the last date for submission of online application form for UGC NET June 2024। यानी कुछ बच्चे हमें भी बता रहे थे कि सर फॉर्म भरने में कुछ परेशानी आ रही है, साइट ठीक से चल नहीं रही है, तो मे भी इस वजह से हो सकता है उन्होंने, उनके पास काफ़ी क्वेरी गई होंगी, काफ़ी इन्फॉर्मेशन गई होंगी, विद्यार्थियों की प्रॉब्लम्स उनके पास पहुंची होंगी। तो यूजीसी ने निर्णय लिया कि 5 दिन और एक्सटेंड कर देते हैं। Therefore in continuation to the public notice dated to twenty April two thousand twenty four regarding submission of online application form for UGC NET June 2024 for award of junior research fellowship, यानी जो ये फॉर्म भरा जा रहा है, एक तो है जेआरएफ के लिए। जेआरएफ कौन कर सकता है? मिनिमम देखिए जनरल कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो 30 साल उम्र जिसकी हो चुकी है वो जेआरएफ के लिए एलिजिबल नहीं है। 30 साल तक ही एग्जैक्ट आप एलिजिबल हैं, 30 प्लस होने पर आप एलिजिबल नहीं है। हाँ, ओबीसी, एससी और जो एक्स सर्विसमैन है और जो वीमेन्स है उनके लिए 5 साल की छूट है, यानी जिनकी उम्र 35 साल अभी नहीं हुई है वो जेआरएफ के लिए एलिजिबल है। ठीक है, तो ये तीन अब की बार ऑप्शन आने लगे हैं। पहले दो ऑप्शन आते थे, यानी एक आपका आता था ओनली फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर, दूसरा ऑप्शन आता था असिस्टेंट प्रोफेसर एंड जेआरएफ यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप, है ना। लेकिन अब की बार तीन ऑप्शन आते हैं। तो जब आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं कि apply apply for assistant professor, तो पीएचडी वाला ऑप्शन अपने आप सेलेक्ट हो जाता है, क्योंकि अब की बार पीएचडी का ऑप्शन इसलिए दिया गया क्योंकि यूजी जो है अंडर ग्रेजुएशन जो ऑनर्स से जो करेंगे वो 4 साल की हो गई है, तो उनके लिए और जो वैसे भी ग्रेजुएट हैं या मास्टर डिग्री स्टूडेंट्स हैं वो पीएचडी में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं पीजी स्टूडेंट्स, तो उनके लिए इसी आधार पर, यानी जो नेट बेस पे जो मार्किंग होगी, इसी आधार पर उन्हें पीएचडी में एडमिशन मिलेगा। उन्हें मतलब अलग अलग परीक्षाएँ देने की ज़रूरत नहीं कि राजस्थान यूनिवर्सिटी में अलग परीक्षा देते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में अलग देते हैं, है ना, सेंट्रल यूनिवर्सिटी जम्मू में अलग परीक्षा दे रहे थे, तो अलग अलग विश्वविद्यालयों में परीक्षा देने की ज़रूरत नहीं है, उसी बेस पर ही एडमिशन होगा। तो ये पहली बार एक नया ऑप्शन आया है, यूजीसी ने इसके बारे में अच्छी गाइडलाइंस पहले दे चुकी है। और appointment as assistant professor and admission to PhD, ठीक है, तो मैं आपको बता चुका हूं, अगर आपकी एज, अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं, थर्टी प्लस आप हो चुके हैं, तो आप only for eligible assist assistant professor and PhD. और आपकी एज अगर थर्टी, अगर आप ओबीसी और एससी या वीमेन हैं या एक सर्विसमैन है, अगर आपकी एज थर्टी फाइव हो चुकी है तो आप जेआरएफ के लिए एलिजिबल नहीं है, आप ओनली असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए एलिजिबल हैं। ठीक है, अब आगे लिखा हुआ लिखा हुआ भी है admission to PhD only in Indian universities and colleges. एक इसमें अगर ओनली में भी आप करते हैं कि सिर्फ मैं पीएचडी के लिए ही अप्लाई करना चाहता हूं, तो फिर आप सिर्फ पीएचडी के लिए एलिजिबल हैं। In Indian universities and colleges, भारतीय जो विश्वविद्यालय हैं उनमें और जो महाविद्यालय हैं, जो कॉलेजेज हैं उनमें। NTA decide to extend the last date for submission of online application form for UGC NET June 2024, enabling the aspiring candidates to apply the candidate. Uh, the schedule is as follows. यानी जो शेड्यूल है नया वो ये रहेगा। Online submission of application form कब से है? 10 मई 2024 जो लास्ट डेट थी, लेकिन एक्सटेंड कब हो गई? 15 मई, यानी पाँच दिन और बढ़ा दिए हैं, पाँच दिन का वक्त और मिल गया विद्यार्थियों को। ये खुशखबरी है, यूजीसी पूरा ध्यान रख रहा है अपने स्टूडेंट्स का, जो नेट के लिए अप्लाई करते हैं, पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो 15 मई 2024 कितने बजे तक? रात को 12 बजे से एक मिनट पहले तक, ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक, आधी रात तक आप अप्लाई कर सकते हैं। आ, अगला है last date for submission of examination fees, यानी फीस आप पहले 11 तक जमा करा सकते थे जब आपकी लास्ट डेट 10 तारीख थी, 10 मई थी, लेकिन अब आपकी 15 मई लास्ट डेट हो गई है, तो अब आप 16 मई तक यानी एक दिन बाद तक आप फीस जमा, 16 टू 17, दो दिन तक फीस जमा करा सकते थे। इससे पहले आप 11 से 12 तक जमा करा सकते थे। और अगर आपकी कोई मिस्टेक हो जाती है, बाद में आपको पता चलता है कि ये मेरा मिस्टेक थी, मेरा गलत भरा गया फॉर्म, कोई भी पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन है गलत उसमें फिलअप हो जाती है गलती से, तो पहले 13 से 15 मई के बीच में आपको करेक्शन विंडो ओपन हो ओपन होनी थी, उसमें आप ठीक करा सकते थे।
अब एक्सटेंड हो गई है अट्ठारह मई से लेकर बीस मई तक, यानी अट्ठारह उन्नीस बीस, तीन दिन करेक्शन विंडो ओपन रहेगी, जिसमें आप अपनी कोई भी इंफॉर्मेशन जो गलत फिलअप हो गई है बाद में आपको पता चलता है तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और the candidate can make correction in the detail submitted by them in their application form online through the correction window, यानी करेक्शन विंडो पर जाकर वो उनको करेक्ट कर सकता है। यूजीसी की वेबसाइट भी दे रखी है। In case any candidate faces difficulty in the applying for UGC NET, यानी अगर आप अप्लाई करते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी समस्या से आप जूझ रहे हैं, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यूजीसी ने नंबर भी दे रखे हैं zero double one four zero seven five nine triple zero या zero double one six nine two two seven seven double zero. अगर कॉल नहीं करना चाहते, आप मेल करना चाहते हैं, तो मेल आईडी भी दी गई है U G C net at the rate N T A dot A C dot in. For further clarification related to the UGC NET June दो हज़ार चौबीस the candidate are advise to visit the official website. अगर आपको फिर भी कोई आधिकारिक जानकारी चाहिए, ऑफिशियली जानकारी चाहिए, तो आप डायरेक्ट यूजीसी की जो वेबसाइट है W W dot N T A dot A C dot in उस पर जाकर, या फिर U G C net dot N T A dot A C dot in पर जाकर आप सर्च करते रहें, चेक करते रहें कोई भी फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के लिए। और तो ये थी आज की यूजीसी नेट की सामान्य जानकारी। आपका धन्यवाद।